तालिबान के कबजे के बाद शुरू हुआ अफगानिस्तान का मानुविय संकट बढ़ता ही जा रहा है। हजारों की संख्या में अफगानी देश छूड़ रहे हैं। इस वज़ा से बड़ा शरनार्थी संकट यहां पर खड़ा हो गया है। कई देशों ने अफगानों को शरन देने का अलान किया है जब कि कई देशों ने अफगानी शरनार्थीों के एंट्री पर गाल लगा दिया है। चरनार्थीों के लिए आगे का फ्लान क्या है इनको लेकर दुनिया भर का रुख क्या है। कब तक आम अफगानी अपना सक को छोड़ कर यूही भागता रहेगा, यूही मरता रहेगा, यूही अपनों को खोता रहेगा। सबसे पहले उन देशों की बाद, जिन्होंने अपने दर्वाजे परिशान, हताश अफगानियों के लिए बंद कर दिये हैं। ये वो देश हैं जो खुद को अफगानियों का मित्र बताते हैं, लेकिन जरूरत के वक्त इन्होंने अपना मुह मोड लिया है। प्रधान मंतरी अमरान खान ने जून में कहा था कि अगर तालिबान ने नियंतरन कर लिया तो उनका देश अफगानिस्तान के साथ अपनी सीमा को सील कर देगा लेकिन सीमा पर सतरक्ता की कमी के बज़ा से बड़ी संख्या में अफगानी भाग कर पाकिस्तान में घुस रही हैं एक अन्मान की मताबिक पाकिस्तान में समय करीब 30 लाख अफगान शरणार्थी मौजूद है सवाल ये कि खुद को अफगानियों का हितैशी बताने वाला पाकिस्तान आखिर क्यों इस मुश्किल वक्त में अफगानियों से मुह मोड रहा है तो इसकी बड़ी वज़ा है तालिबान तालिबान की सत्ता में वापसी पाकिस्तान की शह पर हुई है काबूल में तालिबान का सत्ता में लोटने का मतलब है कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान भी सत्ता में लोट आया है इसलामबाद ने ही तालिबान को हत्यार, गोला बारूड, ट्रेनिंग और फंडिंग दी है इसके अलावा पाकिस्तान की खूफिया एजनसी, आईएसाई और तालिबान की दोस्ती किसी से छिपी नहीं है इसके अलावा इसलामिक देशों का मुखिया बनने के चाहत रखने वाले तुर्की ने भी आम अफगानियों से दूरी बना ली है और अफगानी शरनार्थियों को रोकने के लिए एरान बर्डर पर तुर्की दिवार खड़ी कर रहा है औस्ट्रिया ने किसी भी अफगान शरनार्थी को लेने से इंकार किया है स्विजर लेंड ने भी कहा है कि वो अफगानिस्तान से सीधे आने वाले शरणार्थियों के बड़े समूहों को स्विकार नहीं करेगा रूस ने अफगानिस्तान भाग रहे लोगों को शरण देने से साफ इंकार कर दिया है रूस का कहना है कि वो अपने देश में शर्णार्थियों की आड में आतंकियों की एंट्री नहीं चाहता नाम पे जगा देना बुरी बात नहीं है लेकिन भविश में होता क्या है भविश में होता है कि जब डिमोग्राफी चेंज उन्हें आने लगती है तो वो देश की आइडेंटिटी खत्रे में आ जाती है अब जानते हैं कि आखिर वो कौन-कौन से देश हैं जिदोंने अपने दर्वाजे हताश परिशान अफगानियों के लिए खोले हुए हैं भारत, अमेरिका, बृतेन, कैनेडा, इरान जैसे बड़े देश इनमें शामिल है हिंदुस्तान हमेशा से अफगानिस्तान में शानती का समर्थक रहा है भारताम अफगानियों के साथ भूत, भविश्य वर्तमान हर वक्त खड़ा रहा है इस मुश्किल घड़ी में भी एक सच्चे दोस्त की तरह उनको कंधा देने उनका हाथ पकड़ने भारत उनके साथ खड़ा है लगभग हर दिन अफगानिस्तान से अफगान नागरिकों को एरलिफ्ट करके भारत लाए जा रहा है भारत ने इवीजा की एक नई श्रेणी शुरू की है जो अभी 6 महिने के लिए वैद होगी वीजा के आवेदनों को ट्रेक करने के लिए इवीजा की एक नई श्रेणी भी शुरू की है इसके जरिये जारी हुआ वीजा 6 महिनों तक वैद होता है जिसके लिए बड़ी संख्या में अफगान नागरिकों ने अपना रजिस्ट्रेशन भी करवा हुआ है यहां ध्यान दीजिए भारत ने शर्णार्थियों पर 1951 के कन्वेंशन या शर्णार्थियों की स्थिती से संबंधित 1967 के प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर नहीं किया है फिर भी मानवी अधार पर नई दिल्ली से फैसले लिए जा रही है इनमें अफगानिस्तान के बड़े निता भी शामिल हैं जिनकी संख्या ज्यादा है अलाद खराब थी ठीक नहीं थे बहुत रियाशत गर्दी चल रही थी प्रेशानी बहुत ज्यादा थी अफगानिस्तान में हमारे पीडियों से रह रहे थे इस तरह आलाद जो एक अमने नहीं देखा थो जो आप देख रहे हैं सब कुछ हमारे सेरिया सब कुछ ख़तम हों है वी साल जो गौश्मेंट बढ़नी थी अता सब कुछ ख़तम हैं अब जीरो है हम सब कुछ छोड़कर ये महसूस किया जा सकता है अनरकली जी अपना वतन अपना मुल्क अपने लोगों को उस जमीन को छोड़ना इसका दर्द और किन हालात में आप देख लिए है बिलकुल हालात अमारे लिए बहुत सिच्वेशन ऐसी हुआ कि हम मजबूर हो गए अपन पर देश को छोड़कर पूर्य अफगानिस्तान के ओर से मैं भारत के प्रतिय अभार वेक्त करती हूं और शुकरिया कहना चाहूँ है इस मुसीबत की घड़ी में हमें यह पता लग गया है कि पडोसी देशों में से भारत ही हमारा अच्छा दोस्त है भारत हमेशा हमारे सा अच्छा रहा युगांडा 2,000 अफगानियों को अपने देश में एंट्री देने के लिए तयार है उस्ट्रेलिया का भी मानवी वीजा कारिकरम के तहट अफगानियों के लिए 3,000 जगा सुनिशित करने का प्लान है इरान ने भी अफगानिस्तान की सीमा से लगे अपने तीन प्रांतों में शर्णार्थियों के लिए आपाद कालिन तंबू स्थापित किये हैं लगभग डेड़ हजार अफगानों के अफगानिस्तान उजबेकिस्तान सीमा पार कर शिवर स्थापित करने की खबर है अमेरिका इस समय काफी देशों की सरकारों से बात कर रहा है कि अधर आप अफगान रिफ्यूजी अपने यहां रखें दो हजार पांच हजार ऐसे कुछ नंबर वो आपको मैं भेज दूँगा क्योंकि अमेरिका जो ला रहा है रिफ्यूजी वो काबोल से उठा के उनको या तो दोहा ला रहा है भी या काबोल से उनको जर्मनी ले जा रहा है अपने एर बेस पे वहां से वो उनको अमेरिका नहीं ले जा रहा है उनको इन देशों में डिरेक्ली ही बेच दे इस्तोनिया में, अल्बानिया में, युगांडा में जहां से उसने डील कर लिया। इस्तों में बयान नहीं किया जा सकता।